Hello everyone, this is Ritu and welcome to study more knowledge. So DTPSB की तरफ से एक notice जारी हुआ है, जो की है PGT Computer Science Mail के लिए postcode है 29 पटे 22 तो ये जो postcode है, इसके लिए basically, cut-off जारी कर दिया है DTPSB के द्वारा और यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो आपका exam हुआ था 21 नमबर को 21 नमबर को इसका exam हुआ था, 21 नमबर 2022 को इसमें 243 candidates जो हैं इन्होंने exam दिया था, written exam और अभी इसमें जो cut-off है वो जारी कर दिया गया है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर shortlist जो candidates हैं उनकी भी संख्या दी गई है तो shortlist जो candidates हैं वो हैं, OBC में 5, SC में 10 और ST में 4 तो cut-off marks आप यहाँ पर देख सकते हैं, 118.75 OBC के लिए हैं, SC के लिए हैं 126.75 OBC के लिए हैं 91, तो यह वैसे लिए cut-off जो जारी हुआ है, इसमें जो shortlist candidate हैं, उनको अपने e-dozier documents upload करने हैं, website पर अपनी ID में जाकर के, तो उसके लिए जो आपका link है, वो activate हो जाएगा 21 मार्स 2023 से, यह link activate रहेगा आपका 4 April 2023 तक, तो जो लोग भी shortlist हुए हैं, वो अपने documents इस date के दुरान, जो है, upload कर दें, लगभग 15 दिन को आपको time मिलेगा, तो कोई भी अगर आपको complete करना होगा, तो जो भी candidates जो हैं, वो shortlist हुए हैं, उन सभी को congratulations, ऐसे ही जरूरी news and updates के लिए चैनल को subscribe जरूर करें, तो मिलते हैं next video में, thanks for watching.